So what's up guys, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम लोग कुछ इस टाइप का इफेक्ट सीखने वाले हैं Adobe After Effects के अंदर। सो बेसिकली ये वाला इफेक्ट मैंने Adipurush ट्रेलर के अंदर देखा था। सो I thought कि कुछ इस टाइप का क्रिएट करते हैं। इसके अलावा जो भी फुटेज का मैं यूज़ कर रहा हूँ उन सभी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है, आप लोग जाके डाउनलोड कर सकते हैं for practice purpose. So video को शुरू करते हैं। सो यहाँ पे मैंने वीडियोस को इंपोर्ट कर लिया है। सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग यहाँ पे इस वीडियो को करेंगे ड्रैग एंड ड्रॉप कुछ इस टाइप से यहाँ पे, सो that एक कॉम्पोजिशन क्रिएट हो जाएगी वीडियो के अकॉर्डिंग। अब मैंने क्या किया, सिंपली मैं यहाँ पे इसे करने वाला हूँ ट्रैक, एंड ट्रैकिंग के लिए मैं यूज़ करने वाला हूँ मोका। सो मैं अभी अडोबी के लेटेस्ट वर्जन यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप अडोबी के लेटेस्ट वर्जन यूज़ कर रहे हैं सो आप यहाँ पे जाएँ एनिमेशन में और यहाँ पे आपको मिलता है track in Boris FX. Basically इसमें आपको कुछ फीचर्स फ्री मिलते हैं। इतने ऑप्शन से हमारा काम हो जाएगा। और मैं यहाँ पे सिंपली क्लिक कर रहा हूँ मोका के ऊपर। अब इसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पे एक शेप ड्रॉ करेंगे। अगर आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप से इंटरफेस देखने को नहीं मिलता है सो सिंपली आप लोग यहाँ पे इसे कर देना एसेंशियल, और इसके बाद यहाँ पे क्लिक करते हैं स्प्लाइन टूल के ऊपर और यहाँ पे हम लोग एक रफ एक शेप यहाँ पे ड्रॉ करेंगे कुछ इस टाइप से। और शेप को क्लोज करने के लिए राइट क्लिक करेंगे एंड then हम यहाँ पे इसका जो भी स्क्यू है इसे हम यहाँ पे अनटिक कर रहे हैं because अभी हम यहाँ पे स्क्यू की नीड नहीं है। और सिंपली आप लोग यहाँ पे क्लिक करो ट्रैक फॉरवर्ड के ऊपर। सो यहाँ पे हमारी फुटेज ट्रैक होना शुरू हो जाएगी। इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे सिंपली इसे करेंगे सेव और मैं यहाँ पे इसे कर रहा हूँ क्लोज। अब मैंने क्या किया, यहाँ पे क्रिएट किया एक new null object. Sir right click करेंगे न्यू नल ऑब्जेक्ट और मैं यहाँ पे गया और सिंपली मैंने यहाँ पे इसके ट्रैकिंग के ऑप्शंस को ऑन किया और यहाँ पे क्लिक करेंगे create track data. So basically आपको यहाँ पे इस लेयर को करना है सिलेक्ट because हमने लेयर वन के अंदर इसे ट्रैक किया है। Then okay press करेंगे और ऑप्शंस में जाते हैं यहाँ पे एक्सपोर्ट के और यहाँ पे आप इसे कर लो ट्रांसफॉर्म एंड then इसे यहाँ पे करो नल वन। हम इस डेटा को करने वाले हैं ट्रांसफ़र इस नल वन के ऊपर एंड सिंपली क्लिक करो अप्लाई के ऊपर। So now we can see अब ये जो नल है ये सेम इसकी जो पोजीशन है उसको फॉलो कर रहा है। अब मैंने क्या किया, मैं यहाँ पे गया और मैंने यहाँ पे एक इमेज ले रखी है तिलक की। सो इससे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ ड्रैग एंड ड्रॉप और मैंने यहाँ पे एस प्रेस किया, एस फॉर स्केल, और इससे मैंने यहाँ पे कर दे रहा हूँ थर्टी, या तो इसे हम फोर्टी कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैंने इसे कर दिया प्लेस कुछ इस टाइप से। बेसिकली हम यहाँ पे इसके आ, माथे में लगा रहे हैं इसे। सो यहाँ पे हम इसे अरेंज कर लेते हैं कुछ इस टाइप से।
ठीक है, थर्टी फाइव कर लेते हैं, ज़्यादा हो गया है, I think thirty five is enough, ठीक है ना। अब हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं एक प्लगइन जिसका नाम है ट्रैप कोड पर्टिकुलर। सो ये प्लगइन पेड है। सो मैं यहाँ पे राइट क्लिक कर रहा हूँ, न्यू सॉलिड, और यहाँ पे जस्ट टाइप कर रहा हूँ मैं पर्टिकुलर और ओके प्रेस कर रहे हैं। अब इससे पहले मैं क्या करने वाला हूँ, अपने इस फुटेज को जो भी हमने यहाँ पे पीएनजी यूज़ कर रहे हैं तिलक की, इसे मैं यहाँ पे थ्री डी में कन्वर्ट कर रहा हूँ। अगर आपको यहाँ पे थ्री डी के ऑप्शन नहीं मिलते हैं सो आप यहाँ पे राइट क्लिक करें, कॉलम, और यहाँ पे आपको सारे मोड्स मिल जाते हैं बेसिकली। अदरवाइज़ आप एफ फोर प्रेस कर सकते हैं और इसके अलावा यहाँ पे आपको एक्सपेंड के ऑप्शंस मिलते हैं, यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। अब मैंने क्या किया, मैं सिंपली यहाँ पे गया इफेक्ट, और यहाँ पे आपको मिलेगा ट्रैप कोड और यहाँ पे आपको मिलेगा पर्टिकुलर। सो, अगर मैं यहाँ पे कुछ फ्रेम आगे जाता हूँ, so now we can see हमें यहाँ पे कुछ इस टाइप से पार्टिकल्स देखने को मिल रहे हैं। अब इसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पे सिंपली जाना है इसके एमिटर में और यहाँ पे आप इसे करो सिंपली लेयर, और यहाँ पे जाओ सिंपली लेयर एमिटर में, और जो भी हमारे यहाँ पे फुटेज है तिलक की उससे आप यहाँ पे करो सिलेक्ट, ठीक है, देन ओके, और मैं यहाँ पे इसकी आइस को क्लोज कर रहा हूँ। So now we can see हमें यहाँ पे पार्टिकल्स देखने को मिल रहे हैं और मैं यहाँ पे पार्टिकल्स कर रहा हूँ अराउंड फिफ्टी थाउजेंड। सो हमें यहाँ पे काफ़ी सारे पार्टिकल्स देखने को मिलेंगे। अभी हम लोग यहाँ पे एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं, इनिशियल लेवल पे पार्टिकल्स हमें यहाँ पे नहीं शो कर रहे हैं और कुछ फ्रेम बाद या कुछ टाइम बाद हमें पार्टिकल्स देखने को मिल रहे हैं। सो इसे फिक्स कैसे करेंगे, इसे मैं अभी हाफ कर लेता हूँ। इसके लिए हमने क्या किया, सिंपली हम लोग यहाँ पे गए एमिशन एक्स्ट्रा के अंदर और यहाँ पे आपको मिलता है प्री रन, इसे आप कर दो हंड्रेड। सो इनिशियल लेवल पे आपको पार्टिकल्स देखने को मिलेंगे ऑल ओवर वीडियो में एक साथ। इसके बाद मैंने क्या किया, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा वेलोसिटी। अभी आप यहाँ पे इसके कर दो वेलोसिटी ज़ीरो, सो आपको यहाँ पे सेम इस टाइप से कुछ देखने को मिलेगा, ठीक है। ये अभी यहाँ पे मूव कर रहा है, इसे आप भूल जाओ, अभी हमने इसे लिंक नहीं किया है ट्रैकिंग के साथ, इसे बाद में करेंगे। अब मैं यहाँ पे कुछ फ्रेम यहाँ पे गया, मैंने इसकी वेलोसिटी के ऊपर एक की लगा दी, ठीक है, और यहाँ पे मैं यू प्रेस कर रहा हूँ, इसे मैं हल्का सा ऊपर कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे यू प्रेस कर रहा हूँ सो that मैं यहाँ पे सारी की फ्रेम्स को देख पाऊँ। और मैं कुछ फ्रेम आगे गया समवेयर अराउंड यहाँ पे, और मैंने यहाँ पे इसके जो पार्टिकल्स हैं उसे मैंने यहाँ पे बढ़ा दिया अराउंड eight hundred, it means velocity को बढ़ा दिया। सो कुछ इस टाइप से यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा ये। अब मैंने क्या किया, मैं यहाँ पे नीचे गया और यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिलते हैं पार्टिकल्स के, और मैंने यहाँ पे इसका जो साइज़ है इसे यहाँ पे मैंने कर दिया अराउंड थ्री, ठीक है। पहले यहाँ पे फाइव था, सो यहाँ पे हम इसे कर लेते हैं थ्री और इसके बाद यहाँ पे जाते हैं इसके साइज़ ओवर लाइफ में और इसको हल्का सा आगे शिफ्ट करते हैं और यहाँ पे आप इसका जो भी ग्राफ है सेकंड वाला यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। सेम यहाँ पे जाते हैं हम लोग ओपेसिटी ओवर लाइफ और यहाँ पे हम लोग करते हैं अगेन सेम ग्राफ यूज़ कर रहे हैं सेकंड वाला। सो हमें यहाँ पे कुछ you know इस टाइप से देखने को मिलेगा। अब मैंने क्या किया, मैं आगे नीचे गया और यहाँ पे आपको मिलता है फिज़िक्स। फिजिक्स में जाने के बाद यहाँ जाते हैं इसके नीचे एयर में, और एयर में हमें कुछ ऑप्शंस मिलते हैं। अब मैं क्या करने वाला हूँ, सिंपली मैं इस की फ्रेम के कुछ फ्रेम आगे गया समवेयर अराउंड यहाँ पे, और यहाँ पे मैंने की लगा दी wind X and wind Y में। और इसके बाद अगर मैं अगेन इसे you press करता हूँ, so now we can see all the key frames. जो मैंने यहाँ पे की फ्रेम लगाई है विंड वाई में, उसे मैं हल्का सा पीछे शिफ्ट कर रहा हूँ एक फ्रेम, और इसे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ अराउंड माइनस अराउंड 250, 250, ठीक है। अब इसके बाद मैं कुछ फ्रेम आगे गया बट इस वाले की फ्रेम से पहले, एंड then यहाँ पे मैं इसे कर रहा हूँ अराउंड माइनस थर्टीन हंड्रेड, ठीक है। सो यहाँ पे क्या होगा, ये इस साइड में पार्टिकल्स जाएंगे। सो बेसिकली विंड क्या करती है, इसकी डायरेक्शन को डिफाइन करती है, और इसे मैंने यहाँ पे कर दिया अराउंड माइनस टू सेवेंटी, और ये थोड़ा सा ऊपर की तरफ यहाँ पे शिफ्ट होगा, ठीक है। अब मैं इसके बाद यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ सिंपली टर्बुलेंस फील्ड के अंदर, और यहाँ पे वापस मैं आता हूँ और यहाँ पे मैं एक की लगा रहा हूँ इफेक्ट साइज़ के ऊपर, इफेक्ट पोजीशन के ऊपर एंड स्केल के ऊपर। और अगेन मैं इनकी फ्रेम्स के ऊपर गया, और अगर मैं यहाँ पे अगेन you press करता हूँ सो मैं यहाँ पे सारी की फ्रेम्स को देख पाऊँगा। और यहाँ पे मैंने इसे कर दिया अराउंड 28 टू 30, और, और यहाँ पे मैं इसे इंक्रीज़ कर रहा हूँ इसकी इफेक्ट पोजीशन को समवेयर अराउंड 80 कर लेते हैं, ठीक है। वैल्यूज़ को आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि जो वैल्यूज़ मैं यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ सेम आपको यूज़ करनी है। और स्केल को यहाँ पे इंक्रीज़ कर लेते हैं अराउंड 130 नियर बाय, ठीक है, 133। अब इसके बाद मैंने क्या किया, शिफ्ट टी प्रेस किया और यहाँ पे इसकी ओपेसिटी की प्रॉपर्टीज़ ओपन हो जाएगी। और मैं यहाँ पे कुछ फ्रेम बैक आया और मैंने यहाँ पे एक की लगा दी ओपेसिटी के ऊपर, और लास्ट में जाते हैं कुछ यहाँ पे, और इसे मैंने यहाँ पे कर दिया ज़ीरो। सो हमें यहाँ पे बेसिकली इसकी ओपेसिटी कम होते हुए दिखेगी। सो अब मैं इसके बाद क्या करने वाला हूँ, इसके ऊपर अप्लाई करने वाला हूँ स्कैटर। सो यहाँ पे जस्ट टाइप करते हैं स्कैटर, और स्कैटर को यहाँ पे करते हैं drag and drop. Suppose that अगर आपको यहाँ पे ये वाले ऑप्शंस देखने को नहीं मिलते हैं, ठीक है, इफेक्ट एंड प्रीसेट्स के, सो आप सिंपली जाओ विंडोज़ में और यहाँ पे आपको मिल जाएगा इफेक्ट एंड प्रीसेट, ठीक है। और इसको आप कर दो यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप इस पर्टिकुलर लेयर के ऊपर। अब मैं यहाँ पे कुछ फ्रेम में यहाँ पे आया, इसके सेम नीचे मैंने यहाँ पे की लगा दी स्कैटर के ऊपर, और मैं लास्ट में गया इन की फ्रेम्स के ऊपर और मैंने यहाँ पे इसे कर दिया अराउंड थ्री सिक्सटी कर लेते हैं। सो हमें यहाँ पे कुछ पार्टिकल्स स्कैटर होते हुए दिखेंगे, ठीक है, कुछ इस टाइप से। अब मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ फास्ट बॉक्स ब्लर, कुछ इस टाइप से, और यहाँ पे जाते हैं, एक की लगाते हैं और यहाँ पे वैल्यू कर देते हैं अराउंड वन, और एक फ्रेम बैक आते हैं, यहाँ पे वैल्यू करते हैं अराउंड ज़ीरो पॉइंट थ्री, और यहाँ पे जाते हैं एंड then यहाँ पे वैल्यू करते हैं अराउंड एट। सो हमें यहाँ पे कुछ इस टाइप से स्मूथ देखने को मिलेगा। अगेन अगर मैं यहाँ पे you press करता हूँ, सो now हम लोग यहाँ पे कुछ इस टाइप से सारे की फ्रेम्स को देख सकते हैं, समथिंग लाइक this. इसके बाद मैंने क्या किया, सारी यहाँ पे किया मैंने की फ्रेम्स को सिलेक्ट एंड then press किया F nine for easy ease, otherwise इन की फ्रेम्स के ऊपर राइट क्लिक करो, key frame assistant and then easy ease. So यहाँ पे आपको you know कुछ इस टाइप से ये देखने को मिलेगा। अब मैंने क्या किया, इसके ऊपर ऐड किया सम कर्व्स। सो यहाँ पर जस्ट टाइप करते हैं कर्व्स, और कर्व्स को मैंने यहाँ पे कर दिया अप्लाई, और इसका जो भी यहाँ पे शेडो वाला पार्ट है इसे मैं हल्का सा ऊपर कर रहा हूँ कुछ इस टाइप से, ठीक है। Now see before and after, ठीक है। अब लास्ट में क्या करेंगे, इस यहाँ पे लेयर को करेंगे प्रीकम्पोज। उससे पहले हम इसे यहाँ पे करेंगे अनलॉक, ऊपर वाली लेयर को भी, और यहाँ पे करेंगे दोनों को सिलेक्ट शिफ्ट के साथ, then right click pre compose, और यहाँ पे आप जस्ट टाइप करो particular comp and then okay press करो। सो अब हमें क्या करना है, मैं यहाँ पे फर्स्ट फ्रेम पे आ गया और मैंने इस लेयर को पेरेंट कर दिया इस नल के साथ, जो भी हमारे यहाँ पे पार्टिकल्स की लेयर है। सो अब ये क्या होगा, प्रॉपर ये जो पार्टिकल्स हैं ये फॉलो करेंगे हमारी इस वीडियो को कुछ इस टाइप से, ठीक है ना। अब मैं इसके ऊपर ऐड करने वाला हूँ सम ड्रॉप शेडो, थोड़ा सा यहाँ पे ऐड कर लेते हैं ड्रॉप शेडो, और इसे यहाँ पे करते हैं ड्रैग एंड ड्रॉप पार्टिकल्स के ऊपर, और जो इसका अमाउंट है इसे मैं कर रहा हूँ अराउंड फिफ्टीन। डायरेक्शन को चेंज कर लेते हैं, एक हल्का सा मैं थोड़ा सा डेप्थ देने के लिए कर रहा हूँ, मतलब ट्वेल्व ही कर लेते हैं इसको, ठीक है। और इसके बाद मैं इसके ऊपर अप्लाई कर रहा हूँ सम टेंट, और टेंट को अप्लाई करते हैं यहाँ पे, और इसकी जो वैल्यू है इसे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ समवेयर अराउंड थर्टी टू ट्वेंटी फाइव कर लेते हैं, ठीक है। So now we can see कुछ इस टाइप से, और यहाँ पे ऐड कर लेते हैं some curves again one more time, और इसे मैं हल्का सा you know down कर रहा हूँ कुछ इस टाइप से, ठीक है। So now see before and after, एक बार वीडियो को प्ले कर लेते हैं। So now we can see हमें यहाँ पे कुछ इस टाइप से इफेक्ट देखने को मिल रहा है। अगेन अगर आपको यहाँ पे इसकी स्पीड को तेज़ करना है, जो भी यहाँ पे स्मोक की जो स्पीड को तेज़ करना है, यहाँ पे करो डबल क्लिक पार्टिकल्स के अंदर, और यहाँ पे प्रेस करो यू, और इन सारी यहाँ पे की फ्रेम्स को करो सिलेक्ट, थोड़ा सा आगे शिफ्ट कर दो तो ये फास्ट हो जाएगा, पीछे करोगे स्लो हो जाएगा। वापस से एक बार देखते हैं इसको। सो, कुछ इस टाइप से हमारी वीडियो रेडी हो चुकी है। सो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। I hope करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपको वीडियो समझ में आई हो। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप लोग हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। इसके अलावा कुछ भी डाउट्स होते हैं वीडियो के रिगार्डिंग आप लोग कमेंट कर सकते हैं। आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम एंड फेसबुक पर। हम लोग वहाँ पे कुछ ना कुछ अपडेट करते रहते हैं अपने काम के रिगार्डिंग। सो तब तक के लिए guys take care, bye bye, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।